हलो दोस्तों कैसे हैं आप साब एक बार फिर से स्वागत करता हूँ अपने यूटूब चैनल MS Vlogger में आज हम दच्छिर भारत के कैलास यानी स्री सैलम मलिका और जिन जोती लिंग की बात करने जा रहे हैं जिसमें हम जानेंगे कि हमको स्री सैलम कैसे पहुचना है स्री सैलम में कहां रुकना है निसुन भोजन पर सादाल है वहाँ पर कहां मिलेगा और स्री सैलम में हमें कहां कहां गूमना है और अंत में ये भी जानेंगे कि स्री सैलम जोती लिंग की दरसन करने में हमारा कितना खर्च लग जाएगा तो दोस्तों बने रहिए मेरे वीडियो में मैं आपको एक एकर सारी बाते को बिश्थार पूरा बताऊंगा जिस आपको स्रीसेलम जोती लिंग घूमने में कोई कटनाई आपको उत्पन नहो तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं कि हम स्रीसेलम जोती लिंग कैसे पहुँचें यहां पहुँचने के तीन आप्शन हैं सबसे पहले आप्शन की बात करूँ वह है बाई ट्रेन अगर आप बाई ट्रेन आना चाहते हैं तो ट्रेन से आने के लिए आपको अनजदी की रियल्वेश टेशन है वो है मारकापूर रोड़ दोस्तो मारकापूर रोड़ से स्रीसालम की दूरी वो है 90 किलोमेटर की दूरी है तो आप किसी भी सहर से आ रहे हो तो मारकापूर रोट तक की टिकट बुक करा लिजिए और मारकापूर रोट उतर कर आप 90 किलोमेटर का सफर बाई बस तै कर सकते हैं अगर हम बस की बात करें तो आप आनलाइन मुकिंग होती है तो आप इस साइड पर जाकर आप स्टेट बस की साइड में जाकर अपना आलाइन मुकिंग कर सकते हैं अगर मैं यहाँ पर काश्ट की बात करूँ तो दोस्तो आपका 160 रुपय का चार्ज लगेगा तो अच्छा होगा कि आप आप आर लाइन मुकिंग कर लीजिये अगर आप मारकापूर तक आ रहे हैं दोस्तों अगर आपको मारकापूर तक ट्रेने नहीं मिलती हैं तो आप का दुसरा आप्शन है वो करनूल सिटी रिल्वेश टेशन आप आ सकते हैं करणूल सिटी से सिर्फ सेलम की दूरी 180 किलोमेटर होती है तो आप उतर कर बस से जारा जा सकते हैं रेल्वेल स्टेशन से बस स्टैंड की दूरी 1.5 किलोमेटर पड़ेगी तो आटोवाल आपको छोड़ने का 20 रुपय में वहाँ जाकर आप पकड़िये यहां की बसे बुकिंग इसी वेबसाइट में जाकर आन परदेश स्टेट रोड ट्रांसपोर्ट की बुकिंग आप आनलाइन बुकिंग करा सकते हैं आप सिरी सेलम पहुंच होते हैं दोस्तो 180 किलोमेटर वह आप 6-7 घंटे में लगेगा वही बात करूँ अगर यादे आप मरकापुर से भी सिरी सेलम जाते हैं तो आपको लगबग 3 घंटा लग जाएगा मंदिर परसत तक पहुँचने में तो यह था दोस्तो आप्शन बा से आ रहे हैं तो आपको करनूल या मरकापुर बेश्ट है मगर आप बस का सफर करना चाहते हैं या फिर हैदराबाद आना चाहते हैं तो आपके लिए बेश्ट है है हैदराबाद या शिकंदराबाद दोस्तों यहां से आपको डारेक्ट सिरी सेलम के लिए बसे मिल जाएं चार से रुपया एक बित का तो आप इस साइड पे जाकर बस मुख कर सकते हैं और स्री सेलम पहुंच सकते हैं अब दोश्तो तीसरे आप्षन की बात करूँ वो है वाइफ्लाइट अब अगर आप वाइफ्लाइट से आना चाहते हैं तो आपका निजदी की एरपोर्ट पढ़ेगा वो है है यदराबाद दोश्तो हैदराबाद आईए हैदराबाद से बस से आपको दोरी तैय करने ही करता है कि स्री सेलम की पार पहुंच चुके हैं सबसे बड़ा पॉष्सन में हम रुक हैं दोष्तों के बात करूँ तो वह एक दिया जाता है मंदिर परसर के आशवास, स्रीसायलम, देष्ठानन, ट्र्ष्ट के रूम देखने को आपको मिल जाएंगे वहाँ पर आप जाकर रूख सकते हैं ऐसी, वानाञनेशी, दो और ही कमरे आपको मिल जाएंगे जैसा आप लेना चाहिते हैं, वासा रूख सकते हैं इस ट्रेस्ट की बुकिंग आप इस साइड पर जाकर ट्रेस्ट की रूम बुक कर सकते हैं अगर दोस्तों कास्ट की बात करूँ तो 9-3 रूرة पर डेग चाहसे परता है वहीं ऑसे रूम की बात करूँ तो 10 काफी चेक आउ टाइम है शुबह 8 बजे से दूसरे दिन आठ बेजे तक दूसरा अप्शन है वहां पर बनी हुई हैं आंग प्रदेश की काफी होटल तो आप उन होटलों में जाकर अपना इस्टे बना सकते हैं अगर हम यहां पर कास्ट की बात करूं तो वह कास्ट साथ रुपाय से एक हजार रुपाय तक आपको य जानना है उसके बाद हम दर्सनकी लिए बढ़ते हैं दर्सनक करने से पहले सबसे पहले एक चीज है वह आपको लेना पड़ेगा एक सोई एक्सेस कार्ड यानि एक प्रकार की यात्रा परची वो आप यात्रा परची निकलवा लीजिए यात्रा परची मंदर के गेट के सामने से ही मिलेगा वहां अपने एक्सेस कार्ड निकलवा लीजिए यहां एक्सेस कार्ड दो प्रकार होते हैं एक तो यह अगर आप फ्री दर दर्सन यानि VIP पास आप उसका काश जो होता है 150 रुपाय होता है अगर आप VIP पास लेते हैं तो अपना आपका एक घंटे से आदे घंटे में दर्सन मिल जाएंगे बोरेनाथ के ये आपको आइल लाइन भी निकल जाएगा तो आप इस वेबसाइट पे जाकर आइल लाइन पा पास मिलता है उसी के बगल में आपको वहाँ पर बना हुआ है मुवाइल लाकर फ्री लाकर सर्विसेस है वहाँ अपना मुवाइल कामरा रख दीजिए और सू काउंटर पे अपना शूर्प दीजिए और मंदिर के अंदर प्रवेश करते हैं लाइन में लगते हैं घोलेना के दर्सन कीजिए और आगे बढ़ते हुए हम ग्रह में पहुचते हैं यहां पर पिस्तीस सैलम मलका र्ुझन्र का हम दर्सन करते हैं अपनी बनों को आमने मांगते हैं अपने विशेश शृश मांगते हैं और आगे ओम न ब्रास्भा कायते हुए मंदिर पर सरके बाहर आ हैं दोश्टों आप बात करते हैं कि हमको लायन में कितना समय लग जाएगा पहले हम बात करते हैं किसी सैलम हमको कब जाना चाहिए उचिस समय कौन सा रहेगा उचिस समय विंटर का समय यानि शितंबर से फर्वी तक आप आपको यहाँ जादा भीड देखनें नहीं मिलेगी लेकिन आप किशी पर्व में यानि महाशुरात्री या सावन के महने में आते हैं तो आपको काफी भीर देखनों को मिलेगी। यह आप आप सीजिन में आते हैं यानि आप सितंबर से एक्टूबर के आस पास आते हैं तो आपको देड़ से दो घंटे में दर्शन हो जाएंगे बोले नाज के चलिए इसी के साथ हम बात कर लेते हैं कि हमको स्रीस एलम में कितने दिनों का इष्टे बनाना चाहिए तो दोस्तों स्रीस एलम में दो दिन का इष्टे सफी सेंट है यहाँ पर मलका अरजुन जोती लिंग के अलावा बहुत सारे छोटे छोटे दर्शने इस्थल हैं वहां भी हमको जाना है उसके लिए आपको एक दिन और आड़ करना होगा तो दोस्तों दो दिन सफी सेंट है स् और मलका और जिन जोती लिंग दर्शन के लिए चलिए दोस्तों अगली बात करते हैं कि हमको खाने पीने की क्या बहुष्था है तो स्रीस एलम में यहाँ पर भोजन करने के धेर सारे माध्यम है स्रीस एलम एक परवत पर है लेकिन फिर भी आपको दो आप्शन है मिलते हैं पहले आप्शन की बात करूँ तो आपका त्रीस एलम दोस्तानक की तरफ से आपको भोजन दिया जाता है दोस्तों मंदिर परसक के ठी बगल में एक बना है अन परसाथ जो की फ्री भोजन आपको यहां मिलता है आप यहां जाकर भोजन गरान कर सकते हैं अगर इसकी टाइम की तरफ से भोजन करना चाहते हैं तो आप यहां पर प्री अन परसाथ ग्रांड कर सकते हैं के लिए दोस्तों दूसरे आप्शन की बात करता हूं तो वह प्राइविट होटल वहां पर वहां के भोजनाले दोस्तों मंदिर परशक के कैमपश के आसपास एक किलो मुटेर के तैरे में आपको भोजनाले वर रेश्टोरंट देखने के मिल जाएंगे तो वहां आप जाकर भोजन कर सकते हैं जो कि नार्मल कास्ट की बात करें तो एक ठाली की कास्ट 80 रुपा से 100 रुपाय तो मिल जाएगी चलिए दोस्तों अगर आप बात करते हैं बुले नाज के द स्थान पर घुमना है सबसे पहला स्थान है आपका पात्यान हैं है पताल घन गंगा death can me volcano में आप घ downtड़ बना हुआ है रसारा दी के पास हमको वहां जाना है हमको को लदुपी लगाना है अस्रान करना है है कि पताल किनगा कैसे पहाँचे उससे धिया बात करते हैं तो दो पास दो आप्षन है पहला आप्षन आप सीरीज जार सकते हैं दूसरा आपको बोड़ बचार्च करेगा और और टायम के पास आपको निजाद दिखा कर वापस घाट पर छोड़ देगा अगले श्ठान की बात करते है वो है आपका साच्छी गरपत मंदिर तो मंदिर परसर से एक किलोबटक दूरी पर है आपका साच्छी गरपत मंदिर यहाँ पर गरपत जी के दर्सन कीजिए अगर दर्सन है तो आप इनके भी दर्शन कीजिए और बढ़ते हैं अग्ले स्थान की और वो है आपका चिच्चू लचमी मीजियम दोस्तों चिच्चू एक प्रकार का मीजियम है सरंगाले है जहां पर आपको प्रदेशिक जनजातियों के जीवन की एक जलग देखने मिलेगी इस रंगाले में जाकर अपना कुछ समय बेचीज कीजिए इसकी दूरी है मंदीर पर सरसे एक किलोमेटर चलिए अग्ले स्थान की उबढ़ते हैं वो है आपका पाल धारा पंच धारा यहां पर एक वाटर फाल है जो वाटर फाल आगे चलकर क्रिश्णादी में मिल जाता है दोस्तों यहां पर पहले आपको एक साथ तेड़ी उपा चलकर जाना पड़ेगा यह मंदीर पर सरसे पाच किलोमेटर दूरी पर है अगले स्थान की बात करता हूँ तो वो आपका बंगली में बना हुआ है वो आपका ब्रम रामा मंदीर दोस्तों इस मंदीर में माता सक्त अगरदन गिरा था यह 51 सक्थ पीठों में से 1 सक्थ पीठ है यह हमारे मलिका और जीर मंदिर के ठीक पीछे है ब्रम रामा मंदीर मिलेगा तो आप यहां भी दर्तन कीजिए दोस्तों वहाँ पर मंदिर परसर के पास बहुत सारे घेड़ सारे आटो वाले देखने को मिल जाएंगे आटो वाला आप से गेर सो रुपाय से दो सो रुपाय चार्ज कर लेगा टेक बिक्तिका ये सारे जो को घूमा कर आपको एक दो घंटे में मंदिर परसर के बाहर छोड़ देगा चलिए दोस्तो आखिर में अब बात का लेते हैं कि स्री सैलम में घूमने में एक बत का खर्चा कितना लग जाएगा दोस्तो अगर आप दो दुनी का इस्टे मनाते हैं अगर आप ट्रेस्ट में रुकते हैं और अन परसाद के में भोजन गरहन करते हैं तो आपका एक बत का खर्चा दोस्तों पंद्रा सो रुपाय से दो हजार रुपाय के लगबग लग जाएगा जो की पूरे स्री सैलम घूमने के लिए प्रयाप्त है इसमें मैंने बस के टिकट को जोड़ा है चाहे आप मारकापूर से आए हूँ या कुर्मनू सिटी से आए हूँ या हैदराबास से आए हूँ यहाँ पर मैंने ट्रेन का टिकट या फ्लाइट का टिकट अलग से जोड़ लीजिएगा तो दोस्तों यह था स्री सेलम का पूरा वर्णन अगर आपके मन में कोई प्रश्ण हो तो मेरे इस्टेग्राम में जाकर आप प्रश्ण को सकते हैं चितल से मेरे यूटूब चैनल एमेस वलागर को सब्सक्राइब कर लिएगा यह वीडियो फिराली इतना ही मिलते हैं कि नए वीडियो में एक नई आत्रा के साथ हरहर महादियो आपकी आत्रा मंगल मैं हो